आप कभी बिना चकला बेलन का रोटी बनाए हैं ग्राइंडर की मदद से? नहीं। तो चलिए फिरते हैं, आप लोग पूरा वीडियो देखिए फ्रेंड्स। घर और किचन के काम तो आप डेली ही करते हो, वही काम टिप्स एंड ट्रिक्स से किया जाए तो मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाता है और बहुत सारे चीज़ से बचत भी होता है, जैसे कि समय की बचत, अपने लिए समय भी निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स पहला टिप्स है कुछ इस तरीके से लेकर मेथी के पत्ते से लेकर, तो ठंडा का मौसम है और मेथी अभी बहुत ही मिलना स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मेथी का पत्ता आता है तो इसका पराठा बनता है, मेथी का पराठा, मेथी की सब्जी। इसके लिए हमें मज़े की बात तो ये है कि इसका जो पराठा या सब्जी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में हर किसी को। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि आप लोग का मेथी का पराठा अच्छा लगता है ना, कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा। अब इस जितना खाने में अच्छा लगता है उतना मेहनत भी इसमें है, तो इसे बैठकर एक एक पत्ता कौन इसे बीछता है, बहुत सारा मेहनत लग जाता है। चलिए एक टिप्स लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही आसानी से आप मिनटों में सारे पत्ते निकाल लेंगे। फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से अब एक एक तोड़ना बहुत सारा मेहनत लग जाता है, टाइम भी लगता है। तो हमें लेना है इस तरीके से ग्राइंडर की मदद। अब हमें ये छोटे वाले ग्राइंडर है तो इसमें हमें इस तरीके से डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम डालेंगे ना तो बहुत ही आसानी से हमारा सारा पत्ता इस तरीके से निकल जाएगा। फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छे तरीका है और इस तरीके से आप छकना ले लें तो दो तीन इस तरीके से आप निकाल सकते हैं एक बार में ही। तो इस तरीके से आप धनिया का पत्ता भी इसी तरीके से साफ करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हम लिए हैं, ये छोटा है, थोड़ा धार ज़्यादा है तो इसमें अच्छे से सारे पत्ते निकल जाता है। तो है ना कमाल का टिप्स फ्रेंड्स। देखिए अगला टिप्स है कुछ इस तरीके से। हमारी वीडियो किस कोने से देख रहे हैं फ्रेंड्स आप ज़रूर बताना। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से जैसे कि ये है ना आटा का गोला बनाए हैं, अब हमें पूड़ियाँ बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स एक ग्राइंडर की मदद से हम पूड़ी किस तरीके से बनाएंगे, बहुत ही आसान तरीका है और इजी है। तो देखिए फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इस तरीके से लेना है एक ग्राइंडर और ग्राइंडर में हम इस तरीके से डालेंगे पूड़ी जो भी हम पेड़ा बना कर रखे हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से हम पूड़ी बनाएंगे। तो ये देखिए हमें लेना है एक इस तरीके से प्लेट जिसका चपटा हो नीचे का हिस्सा, ताकि ये दबाए अच्छा से। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा ये पूड़ी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। देखिए इसमें डिजाइन भी निकल गया है। तो ये आप सोच रहे होंगे कि हम इस तरीके से क्यों बनाएं। तो फ्रेंड्स इससे ना देखने में तो बहुत ही अच्छा लगेगा और ये उन बच्चे के लिए है जैसे कि छोटे-छोटे बच्चे रोटी खाना पसंद नहीं करते हैं और फिर पूड़ी भी नहीं पसंद करते हैं खाना, उनको हमें आदत धराना होता है छोटे बच्चे को कि वो कैसे खाएं। छोटे बच्चे बाहर का खाना बहुत ही पसंद करते हैं और वो बहुत खाते हैं, घर का खाना तो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। तो जो छोटे बच्चे हैं वो अभी खाना स्टार्ट नहीं किए हैं, तो हमें हेल्दी खाना किस तरीके से खिलाएं, क्योंकि ये सब हेल्दी खाना होता है।
तो फ्रेंड्स हम बच्चे के लिए इस तरीके से हम बनाते हैं। तो ये छोटा ग्राइंडर था, हम थोड़ा सा बड़ा वाला लेंगे। बड़ा वाला में हमारा पूड़ी भी पतला बनेगा और बड़ा भी बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमारा ये पूड़ी बनकर निकल गया है। देखिए अब चलते हैं फ्रेंड्स इसे फ्राई करते हैं। तो ये है ना कमाल कर। अब इसे बच्चे जैसे कि देखेंगे, देखिए पूड़ी हम इसमें हम तलते हैं, थोड़ा सा तेल को गर्म करना है, ज़्यादा नहीं हल्का सा, और फिर ये पूड़ी निकाल लेना है।
जलता हुआ ऑयल हमें नहीं चाहिए, मीडियम ऑयल हमें लेना है और इस पूरी को डाल देना है। क्योंकि पूरी का साइज़ थोड़ा सा मोटा है तो आपको इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। और अब देखिए पूरी जो है गुब्बारे जैसी फूल के तैयार हो चुकी है।
तो देखिए फ्रेंड्स हल्के हल्के आंच पे हमें बनाना है।
अलट पलट करके इसको हमें गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेना है, या फिर जैसा आपको पसंद हो आप उस हिसाब से तल सकते हैं।
अब जितना हमें छानना है उस हिसाब से आप ले सकते हैं तेल इसमें।
अब देखिए यहाँ पर दोनों।
तो देखिए ये छना गया है और कितने अच्छे से पूड़ी भी बन गया है। बच्चे देखकर तो खुश ही हो जाएंगे फ्रेंड्स। अगला टिप से कुछ इस तरीके से लेकर, जैसे कि हमारे इस तरीके से खाली कोलगेट का ये है तो कोलगेट खाली हो गया है। अब इसे तो हम फेंक ही देते हैं ना। तो देखिए फ्रेंड्स हम इसको किस तरीके, तो इसे देखिए बेकार समझकर हम फेंक देते हैं और इससे हमें यूज में लेंगे तो ये बहुत बढ़िया यूज में ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो पहले तो हम इसे काट लेंगे कुछ इस तरीके से। देखिए कैंची की मदद से, छोटे वाले कैंची से अच्छे से कट जाता है। यहाँ पे हम इस तरीके से कट कर लिए हैं। अब हमें देख लेते हैं थोड़ा सा हम इसको लगाकर कि ये सही से कटा है या नहीं, क्योंकि हमें फिर भी इसको काटना है, नहीं होगा तो फिर हमें इसे कट करना पड़ेगा और भी। तो देखिए फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छे से हमारा ये कट हो गया है और अच्छे से इसमें सेट कर दिए हैं। अब ये ढक्कन लग गया है। तो फ्रेंड्स देखिए ऐसे ये छोटे वाला है, बड़ा वाला में तो और बहुत अच्छे से हो जाता है। तो आपके पास बड़ा है तो आप उसे यूज में ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स हम इस तरीके से निकाल लिए हैं। यहाँ पे जैसे कि देखिए तार इस तरीके से हमारे बहुत सारे तार इधर जो भी अब ईयरफोन हो गए या इस तरीके से चार्जर हो गए, तो हम जब भी इस तरीके से बाहर जाते हैं या फिर कहीं पे भी रखते हैं तो इस तरीके से ना हम रखा हुआ रहता है तो ये फैला फैला रहता है, फिर उलझ जाता है एक दूसरे में और सही से फिर मिलता भी नहीं है कि कहाँ पे रखा हुआ है, क्योंकि दिमाग से निकल जाता है। बहुत सारे काम होते हैं छोटे छोटे जिसे हमें एक बार रखते हैं फिर दोबारा में भूल जाते हैं या फिर कहीं बाहर जा रहे हैं तो हम इस तरीके से ना हम क्या करेंगे, एक जगह ईयरफोन चार्जर इस तरीके से हम इसमें कर कर रख लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से। और क्या करेंगे, इसको ढक्कन अब इसमें लगा देंगे। तो देखिए कितना बढ़िया से अच्छे से ये सेट हो गया है और ये एक जगह इस तरीके से अच्छे से रह जाएगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही कमाल का टिप्स है। देखिए अच्छे से हम एक जगह सामान आ भी गया है। तो देखिए ऐसे बहुत सारे बेकार का सामान है जिसे हमें यूज में ले सकते हैं। अब यहाँ पे आ गए हैं किचन में फ्रेंड्स। तो अक्सर क्या होता है, इस तरीके से गोभी को कट करना बहुत टाइम लगता है। अब हमें छोटे-छोटे कट करना हो या सब्जी के लिए तो हमें दो कट कट करना पड़ता है। जैसे कि फैमिली आ गए हैं तो ज़्यादा सब्जी बनना स्टार्ट हो जाता है या फिर गेस्ट आ गए हैं तो फ्रेंड्स हमें इस तरीके से, या फिर देखिए सुबह में काम का भागम दौड़ी बहुत जल्दी होता है ना, जिसमें कि हम इस तरीके से कट करते हैं छुरी से तो अच्छा से ये बहुत टाइम ले लेता है, जैसे कि पाँच दस मिनट लग ही जाता है। अब हम इस तरीके से काटेंगे पतले पतले तो टाइम तो लग ही जाता है। तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इस तरीके से लेना है, पहले धो लेना है इसको। धोने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स हमें एक गिलास लेना है, इस तरीके से धार वाले लेना है थोड़ा सा। उसके बाद हम देखिए कितने अच्छे से हम इसे कट करेंगे। तो फ्रेंड्स ये है ना, ये घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा। आपको बहुत सारा टाइम लगता है, आप इस तरीके से कट करते हैं तो आपको एक मिनट में बहुत सारा सब्जी इस तरीके से कट कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स बहुत ही कमाल का टिप्स है। देखिए हमें इसको इसे ही यूज करते हैं और बहुत ही आसानी से सब्जी भी कट जाता है फ्रेंड्स। आप देखिएगा ये जितना भी महीन आप काटना चाहोगे ना उतना ही महीन कटेगा। आपको मोटा चाहिए तो मोटा भी कटेगा, महीन चाहिए तो महीन भी कटेगा। ये इससे बहुत ही अच्छे से सारे सब्जी कट हो जाता है। तो ऐसे किचन में बहुत सारे छोटे-छोटे काम हैं जिसे हमें थोड़ा सा समझदारी से किया जाए तो मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा सब्जी कट कर तैयार हो गया है। तो इस तरीके से हम बहुत सारे सब्जी कट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग को ये टिप्स कैसा लगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर देना ताकि अगले वाले को भी सपोर्ट मिले। फ्रेंड्स देखिए कितने अच्छे से सब्जी कट गया है। तो ये आइडिया मुझे बहुत ही अच्छा लगा फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताना कि आपको ये आइडिया कैसा लगा। आप मेरे किस कोने से मेरे वीडियो को।